Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे marketing research, विपणन अनुसंधान। नेक्स्ट आप देखते हैं कि marketing research से रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट आता है इसकी डेफिनेशन, नेक्स्ट है इसकी नीड, एग्जाम्पल, Purpose और यूजेस। बाकी अदर टॉपिक्स पे वीडियो की marketing research है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, क्या रोल होते हैं, क्या एडवांटेजेस होते हैं, क्या लिमिटेशंस होती है और marketing research design क्या होता है, वो सारे टॉपिक्स आप कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके marketing research की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में Management और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक्स भी अवेलेबल है, अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। अब फर्स्ट आता है marketing research के definition. According to American Marketing Association, marketing research is the systematic gathering, recording and analysis of data about the problem related to marketing of goods and services. कि marketing research एक सिस्टमेटिकली तरीके से हम किसी भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं और एनालिसिस करते हैं डेटा का, ताकि हम जो भी हमारे गुड्स और सर्विसेज से रिलेटेड प्रॉब्लम है, marketing की प्रॉब्लम है, उसको सॉल्व कर सकें। नेक्स्ट आता है according to Philip Kotler, marketing research is systematic problem analysis, model building and fact finding for the purpose of improving decision making and control in the marketing of goods and services. कि marketing research इसमें भी सेम वही बोला गया कि एक सिस्टमेटिकली तरीके से प्रॉब्लम का हम एनालिसिस करते हैं ताकि हम डिसीजंस ले सकें, जो भी मार्केट में हमारे गुड्स एंड सर्विसेज को हमको कंट्रोल करना है उसके बारे में जो भी फैक्ट्स हमको निकालना है हम उसके बारे में research करते हैं। नेक्स्ट आता है कि क्या नीड होती है marketing research की। जैसे कि हमने देखा कि हमको हमारे गुड्स एंड सर्विसेज में के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन जाननी है कि लोग क्वालिटी को कितना पसंद कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल कि आपने टीवी बनाई है, टीवी सेल की है, तो आपको पता करना है कि टीवी में क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, लोग क्यों नहीं ले रहे हैं, साइज़ बड़ा चाहिए, कितने इंचेस की आप बना रहे हैं, क्या डिफरेंट वेराइटीज़ है, एलईडी है, एलसीडी है, तो आपको देखना है उसके बारे में आप और क्या नया और क्या आप उसी फॉर्म का कोई और प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, लाइक कंप्यूटर की स्क्रीन्स हो सकती है। तो आपको देखना है कि आप research करें कि मार्केट में किस चीज़ की डिमांड है, क्या लोग चाहते हैं, इसलिए हम मार्केट की research करते हैं। तो फर्स्ट आता है टू अंडरटेक मार्केट इफेक्टिवली, हम मार्केट को सही तरीके से समझ सकें, टेक्नोलॉजी में क्या चेंजेस हो रहा है, कस्टमर के टेस्ट में क्या चेंज हुआ है, मार्केट डिमांड कितनी चेंज हुई है, प्रोडक्ट जो भी कॉम्पिटिटर रेंज दे रहा है, जितनी वैरायटी दे रहा है, तो आपको पता करना है कि मार्केट में क्या चीज़ें चल रही हैं और आप उसके अकॉर्डिंग आपका प्रोडक्ट और अच्छा कर सकते हैं। फिर आता है कि इकोनॉमी की कंडीशन में कुछ भी चेंजेस हुए हैं, लाइक कोविड नाइन्टीन आया था तो पेंडेमिक के टाइम पे सारी कंडीशन सिचुएशन चेंज हो गई थी। तो आपको देखना है कि उस टाइम पे क्या सैनिटाइज़र, मास्क, कुछ जो भी हमारा ग्रोसरी आइटम्स होते हैं उनकी डिमांड थी सिर्फ। नेक्स्ट आता है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कि कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल इफेक्टिवली तरीके से काम करता है। इन सभी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम marketing research करते हैं। नेक्स्ट आता है इसका एग्जाम्पल कि थॉमस, उन्होंने घर में साबुन बनाया और रिलेटिवली फ्रेंड्स को दिया और फीडबैक लिया कि वो उस चीज़ को कितना पसंद करते हैं। तो उनसे उनको पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया, पर उनको पता चलता है कि उसमें और स्टडी करने की ज़रूरत है। वो सोशल मीडिया के थ्रू सर्वे करते हैं, वेबसाइट्स पर डालते हैं और डिफरेंट लोगों से रिव्यू लेते हैं कि क्या चीज़ें चेंजेस होनी चाहिए। तो उनको तब पता चलता है कि जो साबुन की पैकिंग है वो बहुत इको फ्रेंडली होनी चाहिए, उसकी पैकेजिंग अच्छी होनी चाहिए। तो थॉमस ने जब उसको साबुन को बनाया तो उसको कंज्यूमर क्या चाहता है, उसकी पैकेजिंग अच्छी होना चाहिए, सही तरीके से वो उन तक डिलीवर हो, तो फिर उसके अकॉर्डिंग उन्होंने उसमें चेंजेस करके उस तरीके का उस प्रोडक्ट को बनाया। तो marketing research से ही आप पता करते हैं कि आपके प्रोडक्ट को आप कैसे परफेक्ट बना सकते हैं। नेक्स्ट आता है purpose of marketing research. तो फर्स्ट आता है कि हम कंज्यूमर की नीड को, कस्टमर्स की नीड को डिटेल में जान सकें कि वो प्रोडक्ट को लेके क्या सोचते हैं, प्राइस को, पैकेजिंग, रिसेंट में जो भी एडवर्टाइजिंग कैंपेन्स चले हैं उनको लेके वो क्या समझते हैं, कितनी अवेयरनेस या इंटरेस्ट या उनकी डिज़ायर हुई है उस प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए। तो हम इसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन लेते हैं कंज्यूमर की नीड के बारे में। सेकेंड आता है हम रिड्यूस करते हैं प्रोडक्ट की या बिजनेस की फेलियर को, उसकी रिस्क को। कोई भी आइडिया गारंटीड नहीं होता है कि वो कॉमर्शियली सक्सेसफुल होगा या आप सक्सेसफुल ही होंगे उस बिजनेस में। तो आप research करके जानते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है और आप उन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते हैं, उस तरीके से आपका आइडिया सक्सेस होता है। नेक्स्ट आता है फोरकास्टिंग फ्यूचर ट्रेंड्स। आपको देखना है फ्यूचर में कस्टमर्स की नीड क्या है, फ्यूचर में क्या ट्रेंड होगा, तो आपको फ्यूचर के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट को बनाना है। नेक्स्ट आता है क्या यूजेस होते हैं marketing research के। तो फर्स्ट आता है कि हम आइडेंटिफाई कर सकें मार्केट की अपॉर्चुनिटी को, मार्केट की प्रॉब्लम को, कि मार्केट में क्या नई चीज़ लोग लेना चाहते हैं, लोगों को और क्या ज़रूरत है, और जो भी उनकी नीड है आप उसको अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करके और आप उसका फ़ायदा ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है generate, refine and evaluate potential marketing actions. आप देखते हैं कि मार्केट में कितना आप कुछ नया जनरेट कर सकते हैं, जो भी डेटा आप उनको देखते हैं, फिर रिफाइन करते हैं, इवेल्युएट करते हैं, फिर आप किसी भी रिजल्ट पे जाते हैं। फिर नेक्स्ट आता है मॉनिटरिंग marketing परफॉर्मेंस, कि आप मार्केट के परफॉर्मेंस को मॉनिटर करते हैं, चेक करते हैं, इम्प्रूव करते हैं marketing की प्रोसेस को, रिड्यूस करते हैं अनसर्टेनिटी को, जो भी चीज़ें आपको नहीं पता कि हो सकती है तो आप research के थ्रू पहले ही उसके बारे में नॉलेज ले लेते हैं तो आपको पता होता है कि क्या होने वाला है। रिड्यूस करते हैं आप रिस्क को कि आने वाले टाइम में क्या चेंजेस होने वाले हैं, लोग कुछ प्रोडक्ट्स लेंगे नहीं लेंगे, तो आप वो चीज़ें समझ सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि जैसे ही एलईडी मार्केट में आया तो लोगों ने जो टेलीविज़न आता था वो लेना बंद कर दिया। तो अगर आपकी कंपनी पहले टेलीविज़न बना रही थी तो आपको देखना है कि आप एलईडी स्क्रीन वाला बनाए। पहले जो टीवी आता था वो बहुत उसको स्पेस चाहिए रहती थी, हाइट और उसकी लेंथ ज़्यादा होती थी, पर जो एलईडी आता है वो बहुत थिन होता है। तो आपको देखना है कि मार्केट में क्या चीज़ें आने वाली हैं, तो आप आपकी रिस्क को कम कर सकते हो। तो आपने टीवी का अगर स्टॉक ज़्यादा बना के रखा है तो आप लॉस में जा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हेल्प फोकस डिसीजन में, जो भी डिसीजन है आप उनको सही तरीके से लें। तो ये कुछ यूजेस होते हैं marketing research के। तो marketing research के इस वीडियो में आपने पढ़ा इसकी डेफिनेशन, जो कि अमेरिकन marketing एसोसिएशन और फिलिप कॉटलर की, कि सिस्टमेटिक नॉलेज होता है जिसमें हम इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, इवेल्युएट करते हैं और किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं जो कि हमारी गुड्स एंड सर्विसेज की marketing से रिलेटेड होती है। नेक्स्ट आता है इसकी क्या नीड होती है कि हम marketing research क्यों करते हैं, हम कुछ नया जान सकें, नई इन्फॉर्मेशन ले सकें, मार्केट की अपॉर्चुनिटी को देख सकें, तो बहुत सारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इसकी ज़रूरत होती है। फिर हमने देखा इसका एग्जाम्पल। फिर नेक्स्ट आता है Purpose और यूजेस। बाकी सभी वीडियो आप कॉर्नर आई बटन पर क्लिक करके marketing research की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.